आई भौजी, आज तुम बिल्कुल तुर्रा वाली नहीं लगती हो, तुर्रम साह लगती हो, इतनी नीक बनारसी साड़ी पहन के।
हाँ भैया मोर नजर न लगा दी ना कि मैं महीनन पई रहा कुछ काम न कर पाऊं घर का।
अरे नहीं भौजी, नजर लाग जाए तो हम पांठा मिर्च उतार के तुम्हारा डा देबे। आई तुम पहले पूजा में ध्यान लगौती हो कि ननद भौजाई तुम पहले दरबार रचे में ध्यान लगौती हो?
हाँ जीजी सही है, पूजा पाजी कर ले पहले, फिर बाद में बैठ के आराम करबे। अब बढ़िया फिर गीत गौना ये बढ़िया होई मजे से। अरे नहीं जीजी, पहले गाना वाना नहीं, पहले कथा कह ले पढ़ ले, नहीं चंद्रमा निकली ना तो सब जने अपने अपने जगह में भाग जाइए तुम। हाँ, को कहीं चंदा मामा का देखे जाते, को कहीं हम अपने चंद्रमा का देखे जाते, को कहीं हम अपने फूफा का देखे जाते, इन तन में तुम भाग जाइए।
अरे हाँ, तुम सुना लिया फूफा का देखे मैं जई हूँ, फूफा नहीं आए हैं। हाँ, मैं ऑनलाइन से देखी हूँ, चले नहीं मम्मू। हाँ, फूफा कमाते हूँ दिल्ली में, दिल्ली से ना आ जाई, तुम देखा अपन अपन दुल्हा।
<laughs> हाँ तो हम फिर तो देखबे करबे, हमारा कौन बम्बई वाला लहंगा है हम पहने, हम तो साड़ी या पहने हैं इन्हें नतर्रा बांधा के।
आई पूजती हो कि नहीं पूजती हो? मैं पूजा।
अरे अम्मा तुम कथा कह दिया तो हम सब जने सुन लिया।
अरे बिटिया तब पहले पढ़ दे, किताब तो बिल्कुल रटी रटाइया है। हाँ सुना दे जल्दी से, अब मोए कहे में बहुत देर लाग जाई।
हाँ तो मैं कहती हूँ अम्मा सब जने मन लगा के सुने। हाँ हाँ हम सब जने सुनबे हूँ कि भरे गुलाबिया हरा सब जने। बोलो करवा चौथ मैया की
जय।
बहुत समय पहले की बात है कि एक साहूकार के सात बेटे और उनकी एक बहन करवा थी। सभी सातों भाई अपनी बहन से बहुत प्यार करते थे, यहाँ तक कि वे पहले उसे खाना खिलाते और बाद में स्वयं खाते थे। एक बार उनकी बहन ससुराल से मायके आई, आई हुई थी। हम्म हम्म। शाम को जब भाई अपना व्यापार व्यवसाय बंद कर घर आए तो देखा उनकी बहन बहुत व्याकुल थी। सभी भाई खाना खाने बैठे और अपनी बहन से भी खाने को कहा, लेकिन बहन ने बताया कि आज उसका करवा चौथ का निर्जल व्रत है, वह खाना सिर्फ चंद्रमा देख कर उसे अर्घ देकर ही खा सकती है। क्योंकि चंद्रमा अभी तक निकला नहीं है, इसलिए वह भूख प्यास से व्याकुल बहुत तड़प हो उठी है।
हम्म।
सबसे छोटे भाई को अपनी बहन की हालत देखी नहीं जाती और वह दूर पीपल के पेड़ पर एक दीपक जलाकर चलनी की ओट में रख देता है। दूर से देखने पर वह ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे चतुर्थी का चांद उदय हो रहा हो। इसके बाद भाई अपनी बहन को बताता है कि चांद निकल आया है, तुम उसे अर्घ देकर और भोजन कर सकती हो बहन। खुशी के मारे सीढ़ियों पर चढ़कर चांद को देखती है, उसे अर्घ देकर खाना खाने बैठ जाती है।
हम्म।
पहला टुकड़ा मुंह में डालती है तो उसे छींक आ जाती है, दूसरा टुकड़ा डालती है तो उसमें बाल निकल आता है और जैसे ही तीसरा टुकड़ा मुंह में डालने की कोशिश करती है तो उसके पति की मृत्यु का समाचार उसे मिलता है। वह बौखला जाती है और उसकी भाभी उसे सच्चाई से अवगत कराती हैं, बता देती हैं कि उसके साथ ऐसा क्यों हुआ।
हम्म।
karva chauth का व्रत गलत तरीके से टूटने के कारण देवता उससे नाराज हो गए और उन्होंने ऐसा किया है। सच्चाई जानने के बाद करवा निश्चय करती है कि वह अपने पति का अंतिम संस्कार नहीं होने देगी और अपने सतीत्व से उन्हें पुनर्जीवन दिलाकर रहेगी और वह पूरे एक साल तक अपने पति के शव के पास बैठी रहती है और उसकी देखभाल करती, उसके ऊपर उगने वाली सुई नुमा घास को वह एकत्रित करती जाती है। एक साल बाद फिर karva chauth का दिन आता है। उसकी सभी भाभियां karva chauth का व्रत रखती हैं। जब भाभियां उसे आशीर्वाद लेने जाती हैं तो वह प्रत्येक भाभी से यम सुई ले लो, पी सुई दे दो, मुझे भी अपनी जैसी सुहागिन बना दो, ऐसा आग्रह करती है। लेकिन हर बार भाभी उसे अगली भाभी से आग्रह करने का कह चली जाती है। इस प्रकार जब छठे नंबर की भाभी आती है तो करवा उसे भी यही बता दोहराती है। यह भाभी उसे बताती है कि चूंकि सबसे छोटे भाई की वजह से उसका व्रत टूटा था, अतः उसकी पत्नी में ही शक्ति है, वह तुम्हारे पति को जीवित कर सकती है दोबारा। इसलिए जब वह आए तो तुम उसे पकड़ लेना और जब तक वह तुम्हारे पति को जिंदा ना कर दे उसे नहीं छोड़ना। ऐसा कहकर वह चली जाती है। सबसे अंत में छोटी भाभी आती है। करवा उसे भी सुहागिन बनने का आग्रह करती है, लेकिन वह टाल मटोल करने लगती है। इसे देख करवा उन्हें जोर से पकड़ लेती है और अपने सुहाग को जिंदा करने के लिए कहती है। भाभी उसे छुड़ाने के लिए नोचती है, घसोटती है, लेकिन करवा नहीं छोड़ती है। अंत में उसकी तपस्या देखकर भाभी पसीज जाती है और अपनी छोटी उंगली को चीर कर उसमें से अमृत उसके पति में के मुंह में डाल देती है। करवा का पति तुरंत श्री गणेश श्री गणेश कहता हुआ उठ बैठता है। इस प्रकार प्रभु कृपा से उसकी छोटी भाभी के माध्यम से करवा को अपना सुहाग वापस मिल जाता है।
हे श्री गणेश, माँ गौरी, जिस प्रकार करवा को चिर सुहागन का वरदान आपसे मिला है, वैसे ही सब सुहागनियों को मिले। बोलो karva chauth माता की जय।
पूरी किताब आ बिटिया का रटी है समझ लिया। और देखा यह कथक के माध्यम से उनके भाई से यह तरन का भरा है छल कपट, लेकिन भाभी के भी शक्ति रही भौजाई के, तो भौजाई से वही का बहनी के घर वाला जीवित होएगा, यह समझा बात का।
हम्म, तो पहले के जमाने में सतीन के शक्ति रहत रही है, अब देखा कितना फैशन वाला मड़ी आधा तो फैशन में रहत है।
आए सबको एक तरह नहीं रहता है तो रबा ले।
हाँ सही है, यह बात तो सही है, एक तरह नहीं सबको रहता है, एक के पाछे सबको बदनाम हो जाते।
चला भौजी यारा एक आठ मैया जी के गाना वाना गा लिया।
अरे मैं कहते इतनी जुकाम बुखार कि मैं का बताऊं, गले एक को नहीं चलता। ऐ जीजी धीरे धीरे गा दिया तो हम गवा लेबे, आ फिर चल चली पूजबे, चंद्रमा के ब्याह हो गए। ठीक है, तुम हाँ माने तो धीरे धीरे गा देती हूँ। जगी मगी दीप जलाऊंगी karva chauth आंगन में, जगी मगी दीप जलाऊंगी karva chauth आंगन में। मैया की माथे में टीका सोहे, टीका सोहे बिंदिया सोहे, लाले सिंदूरा लगाऊंगी चौथी मैया आंगन में, लाले सिंदूरा लगाऊंगी चौथी मैया आंगन में। मैया मेरी जोड़ी बनाए रखना, मेरी मांग का सिंदूरा सजाए रखना, मेरी मांग का सिंदूरा सजाए रखना, सजाए रखना, मैया मेरी जोड़ी बनाए रखना। भैया बहनी हरा हमारा वीडियो नीक लागो तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए। जय karva chauth मैया की हैप्पी बधाई हो सब बहनों के हो।